हम लोग ये यूनिट स्टार्ट करें, ठीक है? ओके, तो सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर में आने से पहले थोड़ा सा इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में डिस्कस करेंगे। इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है, थोड़ा सा इलेक्ट्रिक चार्ज का बेसिक प्रॉपर्टीज के बारे में देखेंगे, ठीक है? फिर हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है? इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है? ये एक फंडामेंटल या फिर इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, ये एक फंडामेंटल, ठीक है, फंडामेंटल, ठीक है, और हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, और इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल, ठीक है, ऑफ मटेरियल, ठीक है। जिस तरह मास एक प्रॉपर्टी होता है, ठीक है, उसी तरह इलेक्ट्रिक चार्ज भी एक फंडामेंटल या फिर इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होता है किसी भी मटेरियल का। तो बेसिक प्रॉपर्टीज क्या है चार्ज का, क्योंकि हम लोग इस चैप्टर में करंट, करंट Electricity के चैप्टर में फ्लो ऑफ चार्ज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Rate of flow of charge को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक करंट। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज क्या-क्या होता है। हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज क्या-क्या होता है, प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज, ठीक है। नोट डाउन भी कर सकते हो, कॉपी पेन लेके बैठो, या फिर उसका पीडीएफ तो मिलेगा ही, और कोई डाउट होगा तो पूछना, ठीक है। Properties of electric charge, electric charge का क्या-क्या प्रॉपर्टी होता है। पहला प्रॉपर्टी ये है कि चार्ज दो तरीके का होगा, ये पता होगा सभी को, क्लास एट में भी शायद पढ़े होंगे। एक क्या होता है, एक पहला काइंड होता है, एक पॉजिटिव चार्ज होता है, एक तरीके का चार्ज क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। एक होता है पॉजिटिव चार्ज और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है नेगेटिव चार्ज। दो तरीके का चार्ज होगा, there are two kind of charges, positive charge and negative charge. दूसरा प्रॉपर्टी क्या होता है कि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज या फिर नेगेटिव नेगेटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करता है, ठीक है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, हम लोग बोलेंगे कि like charges, like charges are repel each other, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर दो हम लोग अनलाइक चार्ज ले, एक पॉजिटिव ले एक नेगेटिव ले, एक नेगेटिव ले एक पॉजिटिव ले, तो ये दोनों में क्या होता है, ये दोनों अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हम लोग लिखेंगे कि unlike charges are attract each other, unlike charges are, charges are Attract each other attract each other ठीक। तो ये दूसरा प्रॉपर्टी हो गया। पहला हो गया कि पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज दो तरीके का चार्ज होगा। दूसरा प्रॉपर्टी क्या है कि पॉजिटिव पॉजिटिव या नेगेटिव नेगेटिव यानी कि like charge are repel each other and unlike charges are attract each other तीसरा प्रॉपर्टी क्या बोलते हैं हम लोग? तीसरा प्रॉपर्टी देखो। तीसरा प्रॉपर्टी में बोलते हैं कि charge is conserve charge is conserve ठीक है? यानी कि जिस तरह एनर्जी कंजर्व होता है, उसी तरह चार्ज भी कंजर्व होता है। यानी किसी आइसोलेटेड सिस्टम पे, किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम पे नेट चार्ज कंजर्व होता है। यानी कि बॉडी में जो पूरा चार्ज है, वो कंजर्व होगा, ठीक है? एनर्जी की तरह। जैसे एनर्जी में क्या बोलते हैं? Energy can neither be created nor be destroyed it can only transfer transfer from one body to other body same तरह से चार्ज भी क्या होगा? एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफ़र ज़रूर करेगा, लेकिन नेट चार्ज क्या होता है? कंजर्व होता है या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि नेट चार्ज होता है वो आइसोलेटेड सिस्टम में सेम होता है, ठीक है? मतलब कांस्टेंट होता है। नेट चार्ज आइसोलेटेड सिस्टम में हमेशा सेम होता है। चौथा जो प्रॉपर्टी है, वो है चार्ज is transferable. अभी बोले चार्ज is transferable transferable, ठीक है? चार्ज होता है वो ट्रांसफ़र कर कर सकता है एक बॉडी से दूसरे बॉडी पे, इसको बोलते हैं चार्ज is transferable. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है charge can be transfer from one body to other body. मान लो ये तुम्हारे पास एक कोई चार्ज बॉडी है ऐसा, ठीक है? ये कोई चार्ज बॉडी है, तो ये ये चार्ज किसी दूसरे बॉडी पे, ठीक है, किसी दूसरे बॉडी में कांटेक्ट पे लाएँगे तो इस बॉडी का चार्ज जो है वो दूसरे बॉडी में ट्रांसफ़र हो सकता है। उसको बोलते हैं चार्ज बाई कंडक्शन या चार्ज बाई कॉन्टैक्ट, या फिर चार्ज विदाउट कॉन्टैक्ट से भी ट्रांसफ़र हो सकता है, उसको बोलते हैं चार्ज बाई इंडक्शन। और एक होता है चार्ज बाई फ्रिक्शन, ठीक है। तो ट्रांसफ़र करने का तरीका क्या क्या है? एक होता है चार्ज बाई फ्रिक्शन, जिसको हम लोग बोलते हैं frictional electricity, charge by friction या रबिंग। जैसे तुम लोग क्लास एट में पढ़े हो कि अगर हम लोग ड्राई हेयर पे किसी कॉम्ब को, प्लास्टिक कॉम्ब को रब करेंगे और जब छोटे छोटे पीसेस के सामने लाएँगे तो पेपर पीस को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। तो ये होता है चार्ज बाई फ्रिक्शन। उसके बाद क्या होता है, जैसे दो बॉडी को कॉन्टैक्ट पे लाते हैं तो भी चार्ज ट्रांसफ़र करता है, उसको बोलते हैं चार्ज बाई कॉन्टैक्ट या चार्ज बाई कंडक्शन। याद रखना नाम, चार्ज बाई कॉन्टैक्ट बोल रहे हैं अभी, ठीक है। और एक होता है चार्ज बाई इंडक्शन, यानी विदाउट कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट भी चार्ज ट्रांसफ़र हो सकता है। उसमें क्या होता है, चार्ज इंड्यूस करता है, इसको बोलते हैं चार्ज बाई इंडक्शन, ठीक है। कैसे होता है देखो, चार्ज बाई इंडक्शन यहाँ थोड़ा सा बता रहे डायग्राम। मान लो तुम्हारे पास एक पॉजिटिव ग्लास रॉड है या पॉजिटिव कोई रॉड है इस तरह, ठीक है, इसको तुम किसी अनचार्ज स्फीयर के पास ऐसे ले गए हो, ठीक है, अनचार्ज स्फीयर के पास ले गए हो, तो ये स्फीयर अनचार्ज है, लेकिन इसके अंदर equal number of positive charge है और equal number of negative charge है। तो जैसे ही तुम इस रॉड को इस स्फीयर के पास ले जाओगे तो इसके अंदर का जितना नेगेटिव चार्ज है वो इस यहाँ पे जमा हो जाएगा आके इस पार्ट पे, और इस पार्ट पे पॉजिटिव चला जाएगा, ठीक है। समहाउ अगर हम लोग पॉजिटिव को ग्राउंड कर देंगे तो हमारा ये पूरा स्फीयर कुछ देर के बाद नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा, यानी कि हम लोग विदाउट कांटेक्ट किए हुए इस स्फीयर को चार्ज कर दिए। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं चार्ज बाय इंडक्शन। जब क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे इलेक्ट्रोस्टैटिक तो इन सभी को तुमको डिटेल्स में पढ़ना है, ठीक है। चलो हम लोग आगे फिर बात करते हैं।
सर इंडक्शन सर सर इंडक्शन और कंडक्शन से हंड्रेड परसेंट चार्ज ट्रांसफर होता है फिर उसका बचता है कुछ चार्ज ऑब्जेक्ट पे भी।
क्या आवाज क्लियर नहीं आ रहा है, फिर से बोलो।
इंडक्शन या इंडक्शन या कंडक्शन से हंड्रेड परसेंट चार्ज ट्रांसफर होता है दूसरे बॉडी।
हम्म, हम्म। अच्छा इंडक्शन, अच्छा समझ गए, इंडक्शन या कंडक्शन। देखो चार्ज ट्रांसफर होना मतलब क्या है कि इंडक्शन से क्या हो रहा है, इंडक्शन से हम लोग चार्ज ट्रांसफर कैसे बता रहे हैं, कंडक्शन से तो चलो एक अनचार्ज बॉडी में चार्ज ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है।
नहीं नहीं सर पूरे पूरा चार्ज चले जाते हैं। जैसे जैसे पॉजिटिव रॉड है तो उसका चार्ज पूरा उसमें चले जाएगा।
क्या?
सर जैसे कंडक्शन से चार्ज होता है ना दूसरा ट्रांसफर होता है ना चार्ज तो कंडक्शन से पहले लेते हैं तो फिर हंड्रेड परसेंट चार्ज चले जाता है उसमें।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ चार्ज तो ट्रांसफर होता है,
वो जो ऑब्जेक्ट उसका रेट हंड्रेड परसेंट रहता है या फिर थोड़ा सा उसमें भी रहता है?
ठीक है। अच्छा रेट हंड्रेड परसेंट रहता है कि नहीं?
मतलब हाँ।
अच्छा देखो चार्ज, अ, मतलब अनचार्ज बॉडी को अगर हम चार्ज करते हैं तो दोनों बॉडी में तब तक, अनचार्ज बॉडी में तब तक फ्लो करता रहेगा चार्ज, ठीक है, जब तक दोनों में equal amount of charge distribute ना हो जाए, ठीक है, तब तक फ्लो करता रहेगा। तो दूसरा जो अनचार्ज बॉडी है वो भी तुम्हारा क्या हो जाएगा, वो भी बॉडी चार्ज हो जाएगा, चार्ज बॉडी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन पूरे सिस्टम पे कहीं पे भी चार्ज लॉस नहीं होगा, यानी कि तुम्हारा चार्ज जो है वो कहीं पे भी लॉस नहीं होगा। ये ट्रांसफर हो सकता है बट ये लॉस नहीं होगा, because charge यहाँ पे क्या है, पूरे सिस्टम में कंजर्व है। मान लो तुम्हारे पास दो बॉडी है, ठीक है, एक बॉडी से तुम दूसरे बॉडी में चार्ज को ट्रांसफर करा रहे हो, कॉन्टैक्ट कर दिए, तो चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, एक, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, बट चार्ज कहीं पे भी लॉस नहीं होगा। एनर्जी की तरह जो चार्ज है टोटल वो हमेशा सिस्टम पे कंजर्व ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह हम लोग बॉडी को चार्ज, चार्जिंग करते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं charging, charging of a body, either friction से, नहीं तो फिर कॉन्टैक्ट से, नहीं तो फिर इंडक्शन से, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग क्या देखते हैं?
नेक्स्ट पॉइंट है कि charge is scalar quantity. Charge क्या होता है? एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। स्केलर क्वांटिटी मतलब इसको हम लोग सिंपली जोड़ सकते हैं। इसका मतलब क्या है? That is it is additive in nature, additive in nature यानी कि इसको सिंपली हम लोग जोड़ सकते हैं, जैसे कि नंबर्स को जोड़ते हैं। अगर नेट चार्ज निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, Q one plus Q two plus Q three and so on, इसको जोड़ सकते हैं, इतना भी चार्जेस है। तो charge scalar quantity, so it is additive in nature. Now the six point is very important point, इसको थोड़ा समझना अच्छे से, डाउट होगा तो पूछना जरूर। इसको बोलते हैं चार्ज इज क्वांटाइज्ड, क्वांटाइज्ड, ठीक है। इसका मतलब समझो क्या होता है। इसका मतलब क्या होता है, that is charge is, charge is integral, integral multiple, ठीक है, multiple of electron, integral multiple of electron, यानी क्या, इसका मतलब क्या है, that is Q equal to plus minus N into E, ठीक है। ई यहाँ पे हम लोग एक इलेक्ट्रॉन के चार्ज का मैग्नीट्यूड को ले रहे हैं, जिसका वैल्यू है 1.6 point six into ten to nineteen coulomb, minus one point six nineteen coulomb होता है, लेकिन हम मैग्नीट्यूड ले रहे हैं यहाँ पे। और एन यहाँ पे क्या है, एन यहाँ पे इंटीजर है, integer 1 2 3 4 and so on, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ समझो, क्वांटाइज का मतलब क्या हुआ, देखो नेचर में पाया जाने वाला सबसे छोटा चार्ज हम लोग किसका लेते हैं, इलेक्ट्रॉन का लेते हैं। ऐसे तो क्वार्क होता है, ठीक है, लेकिन हम लोग इस लेवल पे अभी इलेक्ट्रॉन लेके ही चलेंगे। अभी से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक हम लोग इलेक्ट्रॉन का ही स्टडी करेंगे जनरली। तो आवाज थोड़ा म्यूट कर दो, जिसका ऑन होगा माइक, बहुत ज्यादा नॉइज आ रहा है। अगर कोई डाउट होगा तो तुम अनम्यूट करके पूछ लेना।
सर एक बार ऊपर पेज करिए ना सर, अभी ज्वाइन किए हैं।
अच्छा ओके ओके ठीक है, तो हम एक बार रिवाइज करा देंगे, ठीक है। अच्छा देख लो, अभी ज्वाइन किए हो?
Yes sir.
अच्छा देखो दो मिनट में रिवाइज करा दे रहे हैं, ठीक है। और म्यूट कर लो, ठीक, हम बताते जा रहे हैं, तो म्यूट कर लो। इलेक्ट्रिक चार्ज क्या डिस्कस किए हैं, करंट इलेक्ट्रिक चैप्टर स्टार्ट किए हैं, उसके पहले हम थोड़ा चार्ज के बारे में पढ़ते हैं। पहले बात क्या की है कि चार्ज जो होता है वो फंडामेंटल या फिर इंट्रिंसिक प्रॉपर्टीज है किसी भी मटेरियल का। क्या क्या प्रॉपर्टी होता है चार्ज का? चार्ज दो तरीके का होगा, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि लाइक चार्ज क्या होता है, रिपल करता है। दो पॉजिटिव या दो नेगेटिव, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपल करेगा। अनलाइक चार्ज क्या करेगा, अट्रैक्ट, अट्रैक्ट करेगा। उसके बाद क्या बात की है कि नेट चार्ज जो होता है वो किसी सिस्टम पे कंजर्व रहेगा। किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम पे पूरा जो चार्ज है वो कंजर्व रहेगा, यानी कि चार्ज लॉस नहीं होता है। तुम्हारे पास जितना भी चार्ज है वो भले ट्रांसफर हो सकता है किसी दूसरे बॉडी में, लेकिन मान लो तुम्हारा दस कूलम है, तुम किसी को दो कूलम दे दिए हो, तुम्हारे पास आठ कूलम है और बाकी दो कूलम बचा है, बट वो दस कूलम ही रहेगा, ये नहीं कि ग्यारह कूलम या नौ कूलम हो जाएगा। यानी कि total charge always conserve in nature. Charge is transferable, charge हमेशा से एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर हो सकता है, बहुत सारा मेथड से वो ट्रांसफर हो सकता है, कॉन्टैक्ट से भी हो सकता है, किसी बॉडी को हम लोग फ्रिक्शन से भी चार्ज कर सकते हैं या फिर हम लोग इंडक्शन से भी चार्ज करते हैं। इसके बाद बात की कि चार्ज एक स्केलर क्वांटिटी होता है, इसको हम लोग सिंपली जोड़ते हैं, ये वेक्टर नहीं है कि इसका डायरेक्शन देखना पड़ेगा, it is scalar, so it is simply additive in nature. Now the next one is, यहाँ तक हम लोग पहुँचे हैं, charge is quantized, that is charge is integral multiple of electron, Q equal to plus minus N into E. Integral multiple मतलब क्या, किसी बॉडी में जब भी हम बोलेंगे किसी बॉडी है मान लो ये, तो इसमें कितना चार्ज है, तो हम लोग ऐसा बोलेंगे कि वन इलेक्ट्रॉन चार्ज है, ठीक है, या फिर सौ इलेक्ट्रॉन चार्ज है, वन इलेक्ट्रॉन चार्ज है, या फिर सौ इलेक्ट्रॉन चार्ज है, या फिर मान लो कि हम बोलेंगे दस इलेक्ट्रॉन चार्ज है। ऐसा ये नहीं बोलेंगे कि five by two electron charge है या फिर three by two electron charge है, ऐसा बात नहीं करेंगे, हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल में बात करेंगे, क्योंकि numbers of electrons equal to charge होगा, total charge, number of electrons. तुम्हारे पास दस इलेक्ट्रॉन है तो टोटल चार्ज कितना होगा, Q equal to ten into एक इलेक्ट्रॉन का वैल्यू कितना, वन पॉइंट सिक्स, मैग्नीट्यूड ले रहे हैं सिर्फ, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो तुम बोलोगे तुम्हारे पास इतना चार्ज है, यानी तुम्हारे पास दस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेन है, तो टोटल चार्ज क्या हो जाएगा, टेन इंटू ई। ये नहीं कि फाइव बाई टू या फिर थ्री बाई टू या फिर वन बाई टू, इस तरह हम लोग बात नहीं करेंगे, हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल होगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा यहाँ तक। अच्छा, जो छठा पॉइंट है, सॉरी सातवां पॉइंट है, सेवेंथ पॉइंट, उसमें एक और चीज यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि चार्ज जो होता है, ध्यान देना, चार्ज जो होता है वो इनवेरिएंट होता है, इनवेरिएंट होता है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब समझो, इसका मतलब चार्ज जो है वो स्पीड से वेरी नहीं करता, ठीक है। इसका मतलब क्या, मान लो तुम्हारे पास कोई बॉडी है और इस बॉडी में चार्ज है, मान लो कि, अ, मान लो कि फाइव कूलम का चार्ज है और ये किसी स्पीड से मूव कर रहा है मान लो, ठीक है, तो इसमें फाइव कूलम ही रहेगा, स्पीड में बॉडी मूव करने से इसमें चार्ज घटेगा या बढ़ेगा नहीं, यानी कि चार्ज जो होता है वो हमेशा क्या होता है, इनवेरिएंट होता है। इसका मतलब क्या है, नोट डाउन कर लो। इसका मतलब है that is it is independent to speed, it is independent to speed, ठीक है। ये स्पीड या वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करेगा, ये इंडिपेंडेंट रहता है, ठीक। इसके बाद हम लोग बात करें आठवां पॉइंट का। देखो, किसी भी बॉडी में अगर चार्ज रहेगा तो उस बॉडी में मास का रहना भी जरूरी है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन भी चार्ज रहेगा तो इलेक्ट्रॉन को अपना मास, इलेक्ट्रॉन का भी अपना मास होता है, nine point one into ten to the point thirty one K G, बहुत स्मॉल मास होता है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, without, without mass, Charge can not exist, ठीक है, बिना मास का चार्ज एग्जिस्ट नहीं करेगा कभी भी, बिना मास का चार्ज जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक। तो ये सब हम लोग कुछ बेसिक्स प्रॉपर्टीज चार्ज का बात किए हैं। जैसे मान लो हम लोग यहाँ पे दो एक पॉइंट चार्ज दिखा रहे हैं, ये तुम लोग पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में भी, यहाँ पे एक पॉइंट चार्ज दिखा रहे हैं, अभी बेसिक थोड़ा सा बता रहे हैं। तो ये अगर कोई पॉजिटिव चार्ज है, है ना, और यहाँ पे कोई एक दूसरा पॉजिटिव चार्ज रखते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि चार्ज क्या करेगा, दो चार्ज पार्टिकल एक दूसरे पे इस तरह रिपल्सिव फोर्स लगाएगा। और यही अगर हम लोग यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज रखते तो ऐसा हम लोग के पास क्या करते, एक अट्रैक्टिव फोर्स लगाता। तो चार्ज का यही नेचर है कि चार्ज बॉडी आपस में हमेशा फोर्स एग्जर्ट करता है, वो डिपेंड करता है कि चार्ज का आ, कैसा पोलैरिटी है, मतलब क्या साइन है, पॉजिटिव चार्ज है या फिर नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। तो यहाँ तक बात की हम लोग बेसिकली चार्ज का, और सबको पता होगा कि एसआई यूनिट ऑफ चार्ज भी कूलम होता है, तो उसको भी नोट डाउन कर लेना, ठीक है। SI unit of electric charge is coulomb, ठीक है। तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं अब इलेक्ट्रिक करंट का, कि what is electric current, electric current क्या होता है उसका भी हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, कि हम लोग इलेक्ट्रिक करंट किसको बोलते हैं। देखो तो यहां से लिखो हेडिंग में इलेक्ट्रिक करंट। अब यहीं से तुम्हारा चैप्टर का शुरुआत है, हम थोड़ा सा चार्ज का बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिए थे, ठीक है। यहां से लिखो तुम हेडिंग में इलेक्ट्रिक करंट। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये करंट इलेक्ट्रिसिटी, बहुत अच्छा अच्छा प्रॉब्लम भी आएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और तुम लोग होमवर्क देंगे ग्रुप में, उसमें तुम लोग सॉल्व करना होगा, हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है? हम लोग बोलते हैं rate of flow of charge is called electric current, ठीक है। क्या बोलते हैं हम लोग? Rate flow of charge, flow of charge. जैसे क्लास नाइन्थ में तुम लोग पढ़े हो कि rate of speed, rate of velocity, ऐसे कुछ कुछ पढ़ते हो, ठीक है। उसका rate of flow of charge, जब फ्लो ऑफ चार्ज का रेट लेंगे, रेट का मतलब क्या होता है? चार्ज को जब हम लोग टाइम से डिवाइड दे रहे हैं, चार्ज को क्यू से डिनोट किए, ठीक है। तो क्या लिखते हैं यहाँ पे? चार्ज बाई टाइम, तो ये होगा rate of flow of charge. तो rate of flow of charge को हम लोग क्या बोल रहे हैं? Electric current. अब चार्ज की यूनिट क्या होगा? चार्ज की यूनिट होता है कूलम, ठीक है। चार्ज की यूनिट क्या होगा? चार्ज का यूनिट होगा कूलम, यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। चार्ज का यूनिट क्या होगा? यहाँ पे लिख रहे हैं, चार्ज का यूनिट हो जाएगा कूलम, सी से हम लोग डिनोट करते हैं इसको। और इसका क्या होगा? टाइम का होता है सेकेंड, एस से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, एस से डिनोट कर रहे हैं, ये सी से ये एस से डिनोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिक करंट के यूनिट को क्या बोलेंगे? Ampere. One coulomb by one second को हम लोग क्या बोलते हैं? हम लोग बोलते हैं वन एम्पियर, ठीक है। One coulomb by one second को हम लोग क्या बोलते हैं? हम लोग बोलते हैं वन एम्पियर, वन कूलम वन सेकेंड को हम लोग क्या बोलेंगे? इसको हम लोग बोलेंगे वन एम्पियर ठीक? अब समझो कि करंट फ्लो कैसे करता है। ठीक है? थोड़ा देखो यहाँ स्क्रीन पे। मान लो हम लोग यहाँ पे कंडक्टर ले रहे हैं। सपोज़ this is conductor एक कंडक्टर लिए। कंडक्टर मतलब कोई वायर हो गया, कोई तार हो गया मेटालिक कॉपर का कोई वायर हो गया इस तरह। सपोज़ ये इसका हम लोग नाम दे दिए सपोज़ एक्स वाई दे देते हैं या ए बी जो भी दे सकते हैं, ठीक है? और यहाँ पे क्या होता है कंडक्टर के अंदर कंडक्टर का मतलब क्या होता है? The material which can contains free electrons जिसके अंदर हमेशा फ्री इलेक्ट्रॉन रहेगा। तो सपोज़ सपोज़ इस पे फ्री इलेक्ट्रॉन ऐसा मूव कर रहा है, ठीक है? तो करंट का जो डायरेक्शन है, वो इस इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट के डायरेक्शन के ठीक ऑपोजिट होगा। ये क्यों होता है? इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि ये कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ़ करंट है। बहुत पहले से ये चला आ रहा है, ठीक है? इसका कारण वैसा लॉजिकली कुछ नहीं है। हमेशा हम लोग opposite to flow of electron को ही करंट का डायरेक्शन मानते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं conventional direction of current conventional का मतलब क्या हो गया? बहुत पहले से चला आ रहा है, ठीक है? इसलिए इसको बोलते हैं कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ़ करंट तो करंट का डायरेक्शन होगा from Y to X current का डायरेक्शन होगा वाई से एक्स के तरफ़। ये होगा करंट का डायरेक्शन ये होगा करंट का डायरेक्शन ठीक है? और जो इलेक्ट्रॉन के फ्लो का डायरेक्शन है वो कहाँ से, वो है फ्रॉम एक्स टू वाई ये क्या हो जाएगा? ये होगा इलेक्ट्रॉन के फ्लो का जो है डायरेक्शन ये हो जाएगा, ठीक? अभी मान लो तुम बोलोगे कि सर इसमें करंट कितना होगा तो मान लो कि यदि तुम्हारा एन इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, कहाँ से कहाँ तक? फ्रॉम एक्स टू वाई तक अगर एन इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, मान लो कि if n number of electron is flowing from x to y in t second t second में फाइंड फ्लो कर रहा है मान लो तो हमको यहाँ पे करंट अब चाहिए अगर तो आई को हम लोग क्या लिख सकेंगे? यहाँ अपना जो आई आएगा वो होगा नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन कितना एन है, एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या है ई है, और टोटल टाइम लग रहा है टी तो हमको इतना करंट यहाँ मिल जाएगा। यानी कि हम लोग को यहाँ पे क्या मिल जाएगा? I equal to Q by T इसी क्यू को हम लोग क्वांटाइजेशन से अभी एन इंटू ई भी लिख सकते हैं। टोटल चार्ज क्या होगा? Number into number of electron into एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज जितना है उतना एन एन ई तो यहाँ पे एन इंटू मैग्नीट्यूड लेते हैं हम लोग सिर्फ़ 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb by जितना टाइम लगेगा उतना टाइम इतना करंट हम लोग का जो है वो फ्लो करेगा, ठीक है? इतना ही करंट हम लोग का जो है वो फ्लो करेगा। यहाँ तक बात समझ में आ गया? So basically current is defined as rate of flow of charge यानी कि चार्ज का रेट ऑफ़ फ्लो को हम लोग करंट बोलते हैं। इसका एसआई यूनिट को हम लोग क्या ले रहे हैं? एम्पियर ठीक है? वन एम्पियर क्या हो जाएगा? वन कूलम पर वन सेकेंड और यहाँ पे जो हम लोग कंडक्टर का डायग्राम बनाए हैं, उसमें क्या देख रहे हैं? इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है हम लोग का एक्स टू वाई लेकिन करंट का डायरेक्शन क्या मानेंगे हम लोग? वाई टू एक्स तो इसको नोट डाउन करते रहो, फिर आगे हम बढ़ते हैं, ठीक है? किसी को कोई डाउट होगा तो अनम्यूट करके पूछ सकते हैं। एक एक करके।
सर एक बार रिपीट कर दीजिए।
कौन सा ये वाला?
कहाँ से?
सर ये इलेक्ट्रिक करंट
इलेक्ट्रिक करंट से, ओके। ठीक है, देख लो, एक बार रिपीट कर देते हैं। इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग डिफाइंड कर रहे हैं rate of flow of charge, यानी कि जिस रेट से चार्ज फ्लो करेगा उसको हम लोग बोलेंगे इलेक्ट्रिक करंट। डिफाइंड कैसे कर रहे हैं? I equal to Q by T. Q यहाँ पे चार्ज है, टी यहाँ पे टाइम है। चार्ज का यूनिट होता है कूलम, टाइम का सेकेंड, तो one coulomb by one second को बोलते हैं वन एम्पियर। अब तुम इस डायग्राम पे आओ, ठीक है, सब इस तुम अभी तुम डायग्राम पे आओ और यहाँ पे देखो फिर से क्या बताए थे। मान लो कि हमारा एक कंडक्टर है, इसमें देखो इलेक्ट्रॉन का जो डायरेक्शन है ये है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन मान लो एक्स टू वाई फ्लो कर रहा है, एक्स टू वाई, तो करंट का डायरेक्शन हम लोग मानेंगे, करंट का डायरेक्शन मानेंगे हम लोग वाई टू एक्स, मतलब इलेक्ट्रॉन के फ्लो के डायरेक्शन का जस्ट ऑपोजिट मानेंगे करंट का डायरेक्शन। ये क्यों मानते हैं? क्योंकि ये कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट है, बहुत पहले से ऐसा चला आ रहा है एजम्पशन, तो उस समय शायद हो सकता है कि साइंटिस्ट को लगा होगा कि पॉजिटिव का फ्लो को करंट लेना है, तो इसीलिए इसको हम लोग कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट ही बोलते हैं, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन के फ्लो का जस्ट अपोजिट होगा। तो मान लो इस कंडक्टर में N number of electron flow कर रहा है टी टाइम पे, तो कितना करंट होगा? तो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है 1.6 point six into ten to the power nineteen coulomb, N number का चार्ज कितना होगा? N into one point six into ten to the power nineteen coulomb, और टाइम जो टाइम पे वो फ्लो कर रहा है, मान लो कि 10 इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, तुम क्या लिखोगे? 10 into one point six into ten to nineteen coulomb, और मान लो दो सेकंड में कर रहा है, डिवाइड बाई टू, तो तुमको उतना एम्पियर का करंट यहाँ पे मिलेगा, ठीक। तो होपफुली ये सब समझ में आ गया होगा। Then इसके बाद देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक पे बात कर रहे हैं, ठीक है। देखो तुम लोग क्लास नाइन्थ में वेक्टर के बारे में सुने हो ना? सुने हो?
यस सर
वेक्टर का मतलब क्या होता है? ऐसा कोई क्वांटिटीज का मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन भी हो। तो देखो करंट में, करंट में हम लोग को डायरेक्शन भी तो दिख रहा है ना, डायरेक्शन दिख रहा है, ठीक है, और इसका मैग्नीट्यूड भी है, दोनों हमको दिख रहा है करंट में। लेकिन करंट वेक्टर क्वांटिटी नहीं होता है, current is not a vector quantity, although it has magnitude as well as direction, but is not a vector quantity. क्यों ऐसा हम बता रहे हैं, देखो देखो क्यों ऐसा। यहाँ पे तुम एक तार बना दो, ऐसा कोई मान लो वायर है, ठीक है, ऐसा कोई वायर है मान लो, यहाँ पे एक और वायर बनाते हैं, ये कोई एक वायर है, यहाँ पे और एक वायर बनाते हैं ऐसा, और यहाँ पे एक वायर बनाते हैं ऐसा, ये कोई चार वायर ऐसे, ये, ये जंक्शन है, मतलब चार वायर जो है इस तरह अरेंज कर दिया और यहाँ पे एक नोड बन गया। नोड का मतलब जंक्शन, ठीक है, आराम से समझो धीरे धीरे, ये नोड बन गया, इसको बोलते हैं हम लोग जंक्शन है, ये ये जंक्शन या नोड है, ठीक है। मान लो इस तार से एक करंट आ रहा है I one, ठीक है, इस तार से एक करंट आ रहा है आई टू, ठीक है, यहाँ पे करंट आ रहा है I three, और यहाँ पे करंट वापस जाएगा आई फोर से। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि इनकमिंग करंट इनकमिंग करंट किसी भी जंक्शन पे एट एनी जंक्शन ये सब तुम लोग हायर क्लासेस में ही पढ़ोगे बट हम थोड़ा सा बता देते हैं कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। तुम लोग किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में इसमें बहुत मजा आएगा। इसको बोलते हैं किरचॉफ्स लॉ, ठीक है। किसी भी जंक्शन पे इनकमिंग करंट जो होगा ये ऑलवेज इक्वल होगा, इक्वल टू होगा आउटगोइंग करंट के। इनकमिंग करंट जो होगा वो इक्वल होगा आउटगोइंग करंट के। तो इनकमिंग करंट यहाँ पे क्या क्या है? इनकमिंग करंट यहाँ पे है I one plus I two, ठीक है, प्लस I three. देखो जंक्शन पे इतना करंट आ रहा है I one plus I two plus I three, ये आई फोर के बराबर आएगा, यानी कि जितना करंट आएगा उतना ही करंट वापस जाएगा। जंक्शन पे जितना करंट आएगा उतना ही करंट वापस जाएगा, क्योंकि कंजर्वेशन ऑफ चार्ज से। ये कैसे हुआ? ये कंजर्वेशन ऑफ चार्ज से हुआ। पहले ही सिखाए थे कि चार्ज हमेशा कंजर्व होता है, तो करंट क्या है? Rate of flow of charge है, यानी कि जितना चार्ज आया उतना ही चार्ज जाएगा, ठीक है, यानी कि चार्ज कंजर्व रहेगा। तो ये देखो ये कैसे एडिशन किए, ये सिंपल एडिशन किए, ये सिंपल एडिशन किए हैं, सिंपल एडिशन जो हम लोग बचपन से करते हैं, स्केलर एडिशन। तो इसी वजह से हम लोग करंट को स्केलर जैसा ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। Current treated as scalar quantity, not a vector. तुमसे कोई पूछे कि करंट स्केलर है या वेक्टर है, तुम बोलो करंट स्केलर है। अगर पूछे करंट का तो मैग्नीट्यूड भी होता है, डायरेक्शन में, तब भी क्यों बोल रहे हो कि स्केलर है? तुम बोलोगे कि ये वेक्टर लॉ ऑफ अलजेब्रा को फॉलो नहीं करता है। Current does not obey the vector law of algebra. Vector का एडिशन अलग होता है, सिंपल तरीके से नहीं होता है, ठीक है। तो ये एक बात हम लोग का याद रखना, इसको हम लोग बोलते हैं किरचॉफ्स का जंक्शन लॉ। अभी तो उतना जानने का जरूरत नहीं है, हायर क्लासेस में है, तब भी हम थोड़ा सा बता दिए। इसको तुम नाम लिख सकते हो यहाँ शॉर्ट में, इसको बोलते हैं हम लोग, लिख लो, लिख लो, नाम लिख लो। इसको बोलते हैं किरचॉफ साइंटिस्ट का नाम है, ठीक है। इसको बोलते हैं किरचॉफ्स जंक्शन। आराम से समझो बॉस, आराम से एकदम समझो, बहुत सिंपल सिंपल वे है ये सब समझने का। मतलब जस्ट जंक्शन पे जो भी करंट आएगा, इनकमिंग करंट, उतना करंट बाहर चला जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं किरचॉफ्स का जंक्शन लॉ, ठीक। चलो आगे बात करते हैं थोड़ा सा मटेरियल्स के बारे में। देखो किसी भी प्रकार के मटेरियल को हम लोग बेसिकली तीन तरीके से डिवाइड करते हैं। मतलब मटेरियल को हम लोग बेसिकली, ठीक है, किसी भी मटेरियल को हम लोग तीन तरीके से डिवाइड करते हैं। एक होता है कंडक्टर, एक सेकेंड रुको, ये पेन का सिलेक्शन करना पड़ेगा। एक होता है हाँ एक होता है कंडक्टर, ठीक है, सब लोग सुना होगा कंडक्टर, जैसे मेटल हो गया। एक होता है इंसुलेटर, जैसे प्लास्टिक या फिर वुड इंसुलेटर। और एक होता है हम लोग का सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो मटेरियल को तीन तरीके से डिवाइड करते हैं, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर पे। तो कंडक्टर क्या होता है सभी को पता होगा। कंडक्टर का मतलब क्या है, इसमें large number of free electron रहेगा, है ना, अभी बताए थे कि विच कंटेन्स फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, which contains, contains free electron, free electrons, short में लिख रहे हैं फ्री इलेक्ट्रॉन, या फिर बोल सकते हैं large number of free electrons, large number of free electron. Free electrons का मतलब मोबाइल इलेक्ट्रॉन जो कि रूम टेम्परेचर में भी इजीली कंडक्टर के अंदर मूव करते रहता है, फ्री टू मूव होता है। इसी वजह से कंडक्टर में करंट बहुत ज्यादा होता है, वेरी हाई होता है, ठीक है। एरो ऐसा कि मतलब हाई का सिंबल है, ठीक है। तो इसी वजह से कंडक्टर में करंट जो होता है वो बहुत हाई होता है, बहुत हाई होता है करंट किसी भी कंडक्टर पे। क्यों? क्योंकि large number of free electron होता है। अगर बात करते हैं हम लोग सेमीकंडक्टर का, अच्छा फिर इंसुलेटर का बात करते हैं, फिर भी बाद में आएँगे सेमीकंडक्टर में इसके बाद। तो इंसुलेटर में पता है क्या होता है कि इसमें कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है, रूम टेम्परेचर पे फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, तो नो फ्री इलेक्ट्रॉन हम लोग सीधा से लिख देते हैं नो फ्री इलेक्ट्रॉन, मतलब कोई इलेक्ट्रॉन फ्री टू मूव नहीं होता है, नो फ्री इलेक्ट्रॉन्स। इसका मतलब क्या है, वेरी लेस करंट होगा, मतलब होगा भी तो बहुत कम होगा, ना के बराबर, मतलब ऑलमोस्ट जीरो होगा, ठीक है, very small, it is almost, almost zero. और जो इंसुलेटर हम लोग लेंगे वो क्या होता है, उसमें जो है कंडक्टिविटी को हम लोग वैरी करा सकते हैं। यानी कि अच्छा एक बार तुम इसका एग्जांपल देख लो, देखो कंडक्टर का एग्जांपल तुम जानते हो, है ना, सुने हो बचपन से, कॉपर, उसके बाद तुम्हारा आयरन, गोल्ड, आयरन नहीं गोल्ड है, आयरन भी हो सकता है, गोल्ड है, सिल्वर है, बहुत अच्छा कंडक्टर, प्लेटिनम है, कॉपर है, है ना, ये सब है कंडक्टर। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, एक एग्जांपल ले रहे हैं, सपोज कॉपर ले रहे हैं, सीयू, या फिर कोई इलेक्ट्रोलाइट्स, जो केमिस्ट्री में पढ़ते हो इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट्स भी एक तरह का कंडक्टर है। इंसुलेटर मतलब क्या हो गया, प्लास्टिक हो गया, प्लास्टिक है ना, रबड़, वुड, ये सब एग्जांपल्स हो गए इंसुलेटर्स का। और सेमीकंडक्टर जैसे पीरियोडिक टेबल में शायद देखे हो कभी, सिलिकॉन करके एक मटेरियल होता है, सिलिकॉन, इसको क्या लिखते हैं, एसआई लिखते हैं, ठीक है। और क्या होता है, जर्मेनियम, जर्मेनियम होता है, ठीक है, जर्मेनियम, इसको हम लोग लिखते हैं जीई, जर्मेनियम। तो ये सभी जो होता है ये है सेमीकंडक्टर, ठीक है। इस तरह के मटेरियल को हम लोग बोलते हैं सेमीकंडक्टर। तो या तो इसमें बहुत large number of free charge होगा, नहीं तो फिर small number of free charge होगा। यानी कि इसको हम लोग क्या करा सकते हैं, इसमें जो कंडक्टिविटी होता है, कंडक्टिविटी मतलब कितने इजी से कंडक्ट करे, अभी पढ़ेंगे हम लोग कंडक्टिविटी आगे इस चैप्टर में। इसमें जो कंडक्टिविटी होता है वो हम लोग क्या कर सकते हैं, वैरी करा सकते हैं, है ना, वैरी करा सकते हैं अपने मन से। यानी कि इसमें हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, वो हमारे ऊपर है कि एन टाइप सेमीकंडक्टर ले या पी टाइप सेमीकंडक्टर ले, तो ये कंट्रोल कर सकते हैं हम लोग। या फिर इतना याद रखो अभी के लिए कि सेमीकंडक्टर एक ऐसा मटेरियल है जिसका प्रॉपर्टी कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में कहीं लाई करता है, ठीक है। इस पे करंट फ्लो करेगा बट उतना हाई नहीं करेगा जितना कि कंडक्टर पे करता है, और एकदम ही नहीं लो नहीं रहेगा जिस तरह इंसुलेटर पे रहता है। इसका प्रॉपर्टी बीच में कहीं लाई करता है। तो ठीक है, तो हम लोग बेसिकली इस चैप्टर पे, करंट इलेक्ट्रिक चैप्टर में जो क्लास 10th में है, हम लोग कंडक्टर का ही स्टडी करेंगे ज्यादा, क्योंकि हम लोग करंट के बारे में पढ़ना है। तो हम लोग यहाँ पे कंडक्टिंग वायर है ना, कंडक्टिंग वायर, इन सब का ज्यादातर यूज करेंगे। कंडक्टिंग वायर हो गया, ठीक है, तो इलेक्ट्रोलाइट्स, इलेक्ट्रोलाइसिस। तो हम लोग इस चैप्टर में कंडक्टर लेके चलेंगे। सेमीकंडक्टर हम लोग क्लास ट्वेल्थ में बहुत डिटेल्स में पढ़ते हैं और थोड़ा बहुत प्रॉपर्टी हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। और इंसुलेटर तो पता ही होगा, जिसमें कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है और बहुत बहुत लेस करंट इसमें रहता है, ठीक। चलो तो यहाँ तक एक बार देख लो, नोट डाउन करते रहो, ठीक है। किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो तुरंत, स्टार्टिंग से समझ में आ गया होगा, स्क्रीन पे देखते रहो, ठीक है। बात की इलेक्ट्रिक करंट का समझाने, यहाँ पे समझाएँ कैसे फ्लो कर रहा है। फिर हम लोग यहाँ पे देखें कि वेक्टर क्वांटिटी नहीं होता है क्यों, किरचॉफ्स लॉ, जंक्शन लॉ पढ़े हैं। यहाँ पे हम लोग मटेरियल को डिवाइड किए, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में एक टर्म, वो है पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। फिर हम लोग धीरे धीरे सर्किट वगैरह पढ़ेंगे, आराम से पढ़ो, धीरे धीरे समझ समझ के, ठीक है, समझ समझ के धीरे धीरे पढ़ो।
सर एक और पेज ऊपर करिए।
हाँ हाँ, यहाँ पे और ऊपर,
यस सर
यहाँ पे,
हो गया सर सर इंसुलेटर में।
अच्छा इंसुलेटर पे, हाँ बोलो।
हाँ सर हो गया।
अच्छा कुछ लिख रहे थे क्या?
यस सर
अच्छा ठीक ठीक, लिख लो, मुझे बोल देना। हाँ लिखने मतलब पार करने से बोल देना मुझे इस तरह, ठीक है। आप उसको ऊपर करें, इसको ऊपर करें,
हाँ सर।
ठीक है,
यस सर करिए।
हम्म ठीक है, इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या देखते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। यहाँ पे लोग देखते हैं कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ठीक है? पोटेंशियल डिफरेंस इसको हम लोग डेल्टा वी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है? तो किसी, कोई मान लो यहाँ पे कोई पॉइंट है, एक पॉइंट मान लेते हैं। तो हम लोग को यहाँ पे किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, यूनिट पॉजिटिव चार्ज मतलब एक कूलम का चार्ज है, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? Unit positive charge, unit positive charge, ठीक है, एक कूलम का चार्ज है। इस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को यदि हम लोग मूव कराते हैं किसी दूसरे पॉइंट पे, तो हम लोग कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, ठीक है। इसको एक पॉइंट से हम लोग दूसरे पॉइंट पे ले जाने में, सपोज यहाँ पे ए पॉइंट है, इसको हम लोग बी पॉइंट पे ले जा रहे हैं, तो इस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने पे हम लोग को वर्क डन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी वर्क डन को हम लोग बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक। तो क्या बोलेंगे? वर्क डन, वर्क डन, ठीक है। ये क्या वर्क डन कर रहे हैं हम लोग, फिर समझ लो। एक ए पॉइंट से लेके किसी दूसरे पॉइंट में, सपोज बी पॉइंट पे, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज, यानी कि ऐसा कोई चार्ज जिसका मैग्नीट्यूड वन कूलम हो और पॉजिटिव चार्ज हो, उसको ले जाने में जितना वर्क डन करना पड़ रहा है उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं? पोटेंशियल डिफरेंस। तो work done on unit positive charge, work done on unit positive charge, unit positive charge, positive charge को हम लोग बोल रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। इन सबको रिवाइज करते रहना, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक। तो एक बार जैसे मान लो यहाँ पे फिर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि एक ए पॉइंट ले लिए, ठीक है, और ये वन कूलम का चार्ज है, इसको हम लोग ले जा रहे हैं कहाँ पे, एक बी पॉइंट पे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर्क डन जो है, वर्क डन इन मूविंग, ऐसे लिख रहे हैं हम लोग, in moving one coulomb from A to.
बैकअप खत्म हो गया था।
क्या बोलेंगे?
मतलब काफी देर से बैकअप खत्म हो गया था तो हम लोग रिकनेक्ट कर रहे हैं।
हम्म।
हाँ हेलो हेलो
हाँ सर।
आ रहे क्या? कनेक्ट हो गया क्या तुम सब लोग?
है ना है ना सर।
Yes sir.
काफी देर से लाइट नहीं था तो बैकअप भी खत्म हो गया है।
ये कल वाला है शायद ये नहीं है।
हैं?
कल वाला है।
चलो वाला है।
हम्म अभी जो लिख रहे थे उसमें था सिस्टम।
अच्छा ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस से लिख रहे हैं।
आप अभी ऐसे इसको मैनेज कर लीजिए।
वो लोग के तो स्क्रीन पे होगा, उधर रिकॉर्ड हुआ होगा सिस्टम पे ना?
उन लोग का तो हो रहा होगा। उन लोग को नया पेज आ रहा है क्या अब?
नहीं सर हट गया। हट गया सर स्क्रीन सर।
सुबह वाला है।
ठीक है, अब नया पेज लेके इसको कंटिन्यू कीजिए, इसको देखते हैं।
हम्म, उधर जितना हुआ होगा सेव हो जाएगा ना?
हाँ उसको अटैच कर देंगे ना उसके बाद में।
वो सेव हो जाएगा उधर वाला।
हाँ हाँ वो सेव कर लिया था मैंने।
अच्छा, माइक्रोफोन लगा दे,
हम्म, हाँ लगा लीजिए।
लगा दे माइक्रोफोन।
बाकी जो रेस्ट है यहाँ से कंटिन्यू कीजिए।
फिर उससे बात कीजिए, दूसरा सकते हैं। ठीक है, ऐसे लिखते हैं।
हाँ हेलो,
वहाँ पे मोमबत्ती जला दो ना एक मिनट उनका। लाइट का प्रॉब्लम हो गया,
हाँ हेलो, अरे वो जो लाइट चला गया था तो क्लास डिस्कनेक्ट हो गया।
ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे थे? पोटेंशियल डिफरेंस देख रहे थे।
हम लोग मैसेज डाल
आवाज आ रहा है ना सभी को?
Yes sir.
हाँ सर।
ठीक है, देखो अ, हम लोग देख रहे थे पोटेंशियल डिफरेंस। थोड़ा यहाँ पे लाइट का प्रॉब्लम हो गया एक्चुअली, सिस्टम लाइट चला गया है, सिस्टम क्लोज हो गया था। पोटेंशियल डिफरेंस हम लोग देख रहे थे, कैसे डिफाइन कर रहे हैं। जैसे मान लो क्या बताया कि दो पॉइंट है, मान लो यहाँ पे कोई एक पॉइंट है ए पॉइंट और यहाँ पे कोई पॉइंट है बी पॉइंट।
सर स्क्रीन शेयर नहीं किए।
ठीक है, नहीं लाइट चेंज चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे एक पॉइंट ए पॉइंट है और एक यहाँ पे बी पॉइंट है। तो हम लोग क्या करें, किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को सपोज, सपोज हाँ
माइक्रोफोन लगा लीजिए।
अच्छा लैपटॉप में लगा लें।
सर स्क्रीन शेयर नहीं किया।
क्वेश्चन हम लोग क्या देख रहे थे कि सपोज हम लोग किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को, यानी कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, वन कूलम।
सर स्क्रीन शेयर नहीं हुआ।
क्या नहीं हो रहा है?
स्क्रीन शेयर।
सर स्क्रीन शेयर नहीं किए हैं।
अच्छा, नहीं किया screen share. Utpal sir screen share नहीं हुआ है बोल रहे हैं बच्चा, बच्चे लोग बोल रहे हैं ना।
वो रिकॉर्ड भी कर दीजिए।
रिकॉर्डिंग ऑन है।
ऑन है, ठीक। अभी आ रहा है क्या स्क्रीन में?
Yes sir.
हाँ सर।
ठीक ठीक, ओके ओके, ठीक है, देखो देखो ध्यान से, थोड़ा प्रॉब्लम हो गया यहाँ पे, इसलिए उसके लिए सॉरी। ठीक है, तो वन कूलम चार्ज यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे किसी चार्ज को मूव कराने में जितना वर्क डन लग रहा है, तो सपोज मान लो कि इस पॉइंट से यहाँ पे मूव कराना एक कूलम के चार्ज को, ठीक है, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि जो वर्क डन हम लोग कर रहे हैं उसी work done unit positive charge को ले जाने में जितना वर्क डन कर रहे हैं उसी वर्क डन को हम लोग बोल रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस। ठीक है, उसी को हम लोग बोल रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं कि work done, work done in moving, इसको हम डिफाइन कर लेते हैं मूविंग, ठीक है, work done in moving one coulomb charge, positive unit charge बोलते हैं इसको, one coulomb charge from, from A to B, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसी को हम लोग बोल रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन, इसी को हम लोग बोल रहे हैं पोटेंशियल, इसी को हम लोग बोल रहे हैं potential difference between two points, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं potential difference between A and B, potential difference between A and B. ठीक है, तो ऐसे हम लोग डिफाइन कर रहे हैं, यानी कि पॉजिटिव यूनिट चार्ज को मूव करने में जितना वर्क डन हम लोग कर रहे हैं इसी वर्क डन को हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस। ठीक, इसको आगे थोड़ा अच्छे से और समझते हैं, इसको और अच्छे से थोड़ा सा हम लोग समझते हैं अब। अ, किसी क्वेश्चन से समझ रहे हैं। मान लो कि दो पॉइंट है, ठीक है, एग्जांपल देखो, एक, एक एग्जांपल देखो समझने के लिए। मान लो यहाँ पे दो पॉइंट है, एक ए पॉइंट हो गया ये, यहाँ पे एक पोटेंशियल है पहले से 50 वोल्ट इस पॉइंट पे, और यहाँ पे एक बी पॉइंट है, इस पे क्या हो जाएगा 30 वोल्ट, ठीक है, पोटेंशियल इस पॉइंट का है। और मान लो हम लोग यहाँ पे, अ, दो कूलम के चार्ज को प्लस टू कूलम के चार्ज को हम लोग मूव करना चाह रहे हैं, तो एक चार्ज को हम लोग ए से बी तक इस तरह मूव कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस अभी हम लोग क्या सीखे, डेल्टा we को लिख सकते हैं क्या, work done by charge, potential difference क्या लिख सकते हैं, work done by test charge, जिस चार्ज को हम लोग मूव कराते हैं। तो ऐसे पोटेंशियल डिफरेंस को हम डिफाइन कर रहे हैं क्या, कि potential difference defined as work done per charge, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे वर्क डन डब्ल्यू लिखते हैं और चार्ज कितना है? चार्ज हमारे पास है दो कूलम। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा? देखो पोटेंशियल डिफरेंस होगा कितना? 50 माइनस तीस, बीस वोल्ट का होगा, ठीक है? Higher potential minus lower potential तो पोटेंशियल डिफरेंस कितने का होगा? 20 वोल्ट का होगा, delta V 50 minus thirty तो 20 volt is the potential difference. Work done हम लोग को निकालना है और चार्ज कितना है? दो कूलम। तो अगर हम लोग वर्क डन निकालेंगे तो कितना हो जाएगा ये? 20 वोल्ट इंटू ट्वेंटी कूलम, यानी कि 40 जूल, ठीक है? 40 जूल। तो वर्क डन कितना होगा यहाँ पे? 40 जूल हो जाएगा। वोल्ट को हम लोग जूल पर जूल पर कूलम लिखते हैं, ये वर्क डन हो जाएगा 40 जूल, ठीक। तो अगर तुमको यूनिट बोले पोटेंशियल डिफरेंस का, SI unit of potential difference या फिर electric potential, SI unit of potential difference या फिर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ये क्या होगा? इस वोल्ट, ये वोल्ट होता है, वोल्ट, वी ओ एल टी, ठीक है, वोल्ट होगा। हम लोग एक वोल्ट को क्या लिखते हैं? एक वोल्ट को हम लोग लिख रहे हैं वन वोल्ट इक्वल टू, अच्छे समझो इसको, तो वन वोल्ट को क्या लिखेंगे? वन वोल्ट को लिखेंगे हम लोग वन जूल पर वन कूलम, ठीक है। तो एक जूल होगा एक वोल्ट इंटू, तो एक जूल क्या हो जाएगा तब? एक वोल्ट इंटू एक कूलम, वन वोल्ट है, one joule by one coulomb, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग डिफाइन करते हैं वोल्ट को, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जब भी लिखेंगे क्या लिखेंगे? Work done per charge, work done by charge, ये हम लोग का हो जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस। अगर ये, अब देखो, अगर इस चार्ज को वन कूलम रख दोगे, यूनिट पॉजिटिव चार्ज रख दोगे, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस वर्क डन के इक्वल हो जाएगा। यहीं पे हम लोग सीखे हैं अभी जस्ट, है ना, इसी को हम सीखे हैं। डिफाइंड कैसे कर दिए? डिफाइंड कर दिए कि when one coulomb of charge work done in moving one coulomb charge from A to B, ठीक है। देखो यहाँ पे डिफाइंड किए हैं कि ए टू बी में ले जाने में जितना वर्क डन करना पड़ रहा है एक कूलम चार्ज, उसी को बोलेंगे पोटेंशियल डिफरेंस। तो यहाँ पे वही चीज आया है कि अगर ये वन कूलम हो जाएगा तो वर्क डन पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर हो जाएगा। तो ऐसे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि electric potential is the work done per test charge, and when this test charge is becomes positive, unit positive मतलब वन कूलम, तो ये वर्क डन पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर हो जाएगा, ठीक है। इन जनरल कैसे लिखेंगे प्रॉब्लम सॉल्व करने में हम लोग एक बार कॉन्सेप्ट को समझते हैं फिर से, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखते हैं, देखो कैसे लिखेंगे। मान लो इसे नोट डाउन करते रहो अच्छे से।
बहुत सिंपल है बट थोड़ा कंसेप्चुअल है, यहाँ पे अच्छे समझना पड़ेगा। एक बार समझ जाओगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। ये क्यू है, इसको हम लोग मूव करा रहे हैं बी पॉइंट पे, तो डेल्टा we क्या हो जाएगा, डेल्टा we को अभी लिख दिया हम लोग डब्ल्यू बाई क्यू। तो डेल्टा we जब लिखेंगे ना तो ये लिखेंगे higher minus lower, higher potential minus lower potential. मान लो डेल्टा we higher है तो वर्क डन कर रहे हैं हम लोग कैसे, देखो इसको याद रख, यहाँ ध्यान दो, वर्क डन कर रहे हैं from A to B, A से लेके बी तक वर्क डन कर रहे हैं बाई चार्ज कितना है, पोटेंशियल ले रहे हैं वीवी माइनस वी ए, लेकिन वर्क डन लेंगे फ्रॉम ए टू बी। समझ में आ रहा है? देखो ये साइन यहाँ ध्यान देना, ये वाला पोटेंशियल डिफरेंस ले रहे हैं from VB minus V A, but work done is from A to B. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, ठीक है। This is very important समझने के लिए, और यहाँ पे इसको भी थोड़ा याद रखना है, ठीक है। तो और एग्जाम्पल इसमें थोड़ा सा डील करते हैं हम लोग, तो यहाँ तक सब नोट डाउन कर लो अच्छे से, एक एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा, फिर एक एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा, ठीक है। हम्म, चलो एक एग्जाम्पल देखते हैं। स्क्रीन पे देखो, क्वेश्चन एक लिख रहे हैं छोटा सा। तो हम लोग करंट और पोटेंशियल को समझने की कोशिश कर रहे हैं, करंट और पोटेंशियल पढ़े अभी तक, पोटेंशियल डिफरेंस देख रहे हैं और उसको थोड़ा सा समझ रहे हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे मान लो एग्जाम्पल मान लो ये कोई पॉइंट ए है, ठीक है, यहाँ पे पोटेंशियल है 10 वोल्ट, ठीक है, ए पॉइंट में पोटेंशियल है 10 वोल्ट और ये बी पॉइंट है, ठीक, ये बी पॉइंट है। यहाँ पे हम लोगों को पोटेंशियल पता करना है कितना होगा, यहाँ पे पोटेंशियल पता करना है कितना होगा। और मान लो हम लोग माइनस टू कूलम के चार्ज को ए से लेके बी पे ले जाना चाहते हैं, ठीक है, ए से बी तक मूव करना चाहते हैं, तो हम लोग क्या दिया हुआ है, वर्क डन दिया हुआ है। सपोज हम लोग को वर्क डन दिया हुआ है कितना, ये सपोज दिया हुआ है ट्वेंटी जूल, और तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें निकालना है कि बी पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होगा, बी पॉइंट पे कितना पोटेंशियल होगा। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, क्या लिखेंगे, वर्क डन लिखेंगे फ्रॉम वीबी माइनस we, अभी सिखाएँ जिधर वर्क डन होता है, ठीक है, वर्क डन करे ए टू बी तो पोटेंशियल होगा V minus V A, higher minus lower, potential हमेशा हायर माइनस लोअर होता है, और करंट तभी फ्लो करेगा, ठीक है, उसको ही बताएँगे, पोटेंशियल डिफरेंस होने से ही करंट फ्लो करेगा। तो यहाँ पे we minus V लिखा और वर्क डन क्या लिख रहे हैं हम लोग, ए से लेके बी तक लिख रहे हैं, ठीक है, ए से बी तक लिख रहे हैं, और डिवाइड बाय यहाँ पे क्या कर रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं, जितना चार्ज को ले जा रहे हैं पर टेस्ट चार्ज। तो यहाँ से हमको निकालना है कि वीवी का वैल्यू क्या होगा। तो देखो सारा वैल्यू गिवन है, हम लोग जस्ट पुट करेंगे। तो वीवी के जगह हम लोग we suffix में वी लिख के छोड़ दिए, वी ए कितना है हम लोग का? वी ए है दस वोल्ट तो दस लिख दिए। वर्क डन कितना हो जाएगा? वर्क डन है बीस जूल ट्वेंटी और चार्ज कितना है? माइनस टू ठीक टू कुलम ये जूल और ये कुलम कितना है? तो हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा? V B minus ten equal to joule per coulomb volt होता है माइनस टेन वोल्ट तो वी बी कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा माइनस टेन ठीक है प्लस टेन हो जाएगा, यानी कि ज़ीरो तो यहाँ पे जो वी वी मिल जाएगा हम लोग को, वो हो जाएगा ज़ीरो वोल्ट तो इस पॉइंट का जो पोटेंशियल आ रहा है कहीं ना कहीं से माइनस कूलम चार्ज ले जा रहे थे हम लोग तो यहाँ कितना आ जा रहा है आंसर? ज़ीरो हो जा रहा है, ठीक है? इस पॉइंट में पोटेंशियल हम लोग का ज़ीरो आ जा रहा है। तो इस तरह हम लोग सॉल्व कर सकते हैं प्रॉब्लम को। इस तरह हम लोग प्रॉब्लम को क्या कर सकते हैं? सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है? आगे देखते हैं और हम लोग आगे देखते हैं और एक हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सर्टेन पॉइंट में क्या अंतर है। देखो, फिर से बता दिए तुम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल समझ गए हो यहाँ पे। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मतलब क्या होता है या फिर पोटेंशियल डिफरेंस क्या मतलब क्या होता है? किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को तुम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने में जितना वर्क डन करोगे, उसी वर्क डन को बोलते हैं potential difference between two points ठीक है? अभी हम उसको जस्ट एग्जांपल से हम लोग समझे कि कैसे, किस तरह हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड कर रहे हैं। इसका ऐसा यूनिट कितना हो जाएगा? ऐसा यूनिट हो जाएगा इसका वोल्ट ठीक? चलो एक बार फिर से हम लोग इसको देखते हैं कि पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस में क्या रिलेशन है। अगर तुमको बोले पोटेंशियल डिफरेंस, अगर तुमको बोले पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, तो इसको हम डेल्टा we लिख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ए और बी, अभी सिखाए थे इसको, क्या हो रहा है, वर्क डन कर रहे हैं हम लोग चार्ज क्यू को ले जाने में, तो क्या लिख रहे थे पोटेंशियल डिफरेंस में, V B minus V A equal to work done from A to B divide by charge Q. यही तो था हमारा पोटेंशियल डिफरेंस। बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, प्रॉब्लम आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है, थोड़ा सर्किट वगैरह पढ़ लेंगे फिर प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। इसके बाद क्या है, अगर बोलेंगे पोटेंशियल एट अ पॉइंट, यहाँ पे लिखते हैं और एक बात क्या लिखते हैं, पोटेंशियल एट अ पॉइंट, ये हो गया पोटेंशियल डिफरेंस। और यही अगर पोटेंशियल को किसी पॉइंट पे डिफाइन करना है, पोटेंशियल एट अ पॉइंट किसी सर्टेन पॉइंट पे डिफाइन करना है, ठीक है, तो कैसे डिफाइन करोगे, देखो मान लो कि एक पॉइंट ए है और बी पॉइंट को हम लोग इन्फिनिटी पे रख दिए हैं, बी पॉइंट हमारा इन्फिनिटी है और इन्फिनिटी से किसी चार्ज को हम लोग ए पॉइंट पे लेके आते हैं, इन्फिनिटी से किसी चार्ज को हम लोग उठा के ए पॉइंट पे ले आते हैं, तो इस पॉइंट पे हम लोग उस पोटेंशियल को डिफाइन कर सकते हैं। यानी कि वर्क डन हम लोग कर रहे हैं कहाँ से कहाँ तक, इन्फिनिटी से ए पॉइंट पे लाने पे किसको, उस चार्ज को, उसको बोलेंगे उस पॉइंट का पोटेंशियल, ठीक है। इस प्रोसेस को बोलेंगे इस पॉइंट का पोटेंशियल। फिर से समझो, इस क्यू चार्ज को इन्फिनिटी से किसी सर्टेन पॉइंट पे लाने में जितना वर्क डन करना पड़ा, उस वर्क डन को बोले उस पॉइंट का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या फिर potential at, at that point. अगर लिखना है तो लिख लो, हम इसको डिक्टेट कर दे रहे हैं। Work done required, work done required to bring a positive charge, work done required to bring a unit positive charge, work done required to bring a unit positive charge from infinity, from infinity to a certain point, work done required to bring a unit positive charge from infinity to a certain point is called, is called potential, is called potential at that point. It's called, it's called potential at that point. उस पॉइंट पे हम लोग बोलेंगे पोटेंशियल, मतलब पोटेंशियल उस पॉइंट का, ठीक है। तो ये डिफरेंस हो गया पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पे, ठीक है। तो एक यहाँ पे एग्जांपल देखते हैं फिर से, इसका भी ऐसा यूनिट वोल्ट ही होगा, ये भी पोटेंशियल ही है, बस पॉइंट के बीच का डिफरेंस लेंगे दो पॉइंट का, तो पोटेंशियल डिफरेंस किसी सर्टेन पॉइंट के लिए डिफाइन करेंगे, एक पॉइंट को इन्फिनिटी रख देते हैं तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल उस पॉइंट का। यहाँ पे एग्जांपल देखते हैं एक। तो मान लो कि हम लोग दो कूलम चार्ज को लाने में हम लोग को तीस जूल वर्क करना पड़ रहा है, ठीक है। दो कूलम चार्ज को ले आ रहे हैं, चार्ज कितना है दो कूलम, और वर्क हम लोग कितना कर रहे हैं यहाँ पे थर्टी जूल का हम लोग वर्क कर रहे हैं। तो हमको उस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या निकालना है, हम लोग को पोटेंशियल निकालना है उस पॉइंट का। तो मान लो कि यहाँ पे एक इन्फिनिटी पॉइंट है, है ना, इन्फिनिटी से सर्टेन पॉइंट पे लाने पे उस चार्ज को हम लोग कितना वर्क करना पड़ा, हम लोग को डब्ल्यू वर्क करना पड़ा। तो हम लोग को इस पॉइंट का, ए पॉइंट का पोटेंशियल चाहिए, तो क्या लिख देंगे हम लोग, वी ए कितना हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा इनफाइनाइट से ए तक ला रहे हैं, ठीक है, बाई जो टोटल चार्ज है कितना हो जाएगा, वर्क डन दिया हुआ है तीस जूल, और चार्ज ला रहे कितना? दो कूलम। तो पंद्रह प्लस पंद्रह वोल्ट जो है वो इस पॉइंट का पोटेंशियल होगा ए पॉइंट का। तो वी ए क्या आ जाएगा हम लोग के पास? प्लस पंद्रह वोल्ट, ठीक। तो this is the very most important concept है, इसको समझ जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। आगे भी हम लोग ओम्स लॉ में पढ़ेंगे, तो अच्छे से देख लो, बहुत बेसिक सा चीज है, ठीक है। साइन देख लो यहाँ पे अच्छे से, ये सब समझ जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो करंट और पोटेंशियल के बारे में आइडिया हो गया। करंट मतलब rate of flow of charge, वो हम लोग देखें कि स्केलर क्वांटिटी होता है। किरचॉफ जंक्शन लॉ देखें हम लोग, किसी भी जंक्शन पॉइंट में इनकमिंग करंट हमेशा आउटगोइंग करंट के बराबर होगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखें कि करंट जो है वो आ, कैसे फ्लो कर रहा है। फिर हम लोग बात किए कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, दो टर्म हम लोग बात किए, और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। तो डिफरेंस में क्या देखें कि जितना वर्क डन हम लोग कर रहे हैं किसी यूनिट पॉजिटिव चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में मूव करने में, उस वर्क डन को हम लोग बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट पॉइंट का मतलब इन्फिनिटी से किसी पॉइंट पे लाने पे जितना वर्क डन किया जा रहा है उस वर्क डन को बोल रहे हो उस पॉइंट का potential at a particular point, ठीक। यूनिट दोनों में क्या हो जाएगा, वोल्ट, ठीक ठीक है। आगे आप थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं, आगे हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और यहाँ पे लिखते हैं छोटा, उसके बाद डिस्कस करेंगे। एग्जाम्पल टू एक लिखते हैं। इसमें क्या है कि क्वेश्चन है in bringing bringing minus three coulomb charge from infinity to point X, ठीक है, where potential is 10 volt, where potential is 10 volt, find work, find work done, ठीक है। तो इसको आसानी से निकाल सकते हैं, है ना, फाइंड वर्क डन। तो यहाँ पे कैसे डिफाइन कर रहे हैं हम लोग, अभी जस्ट देखें एक पर्टिकुलर पॉइंट के लिए इन्फिनिटी से ला रहे हैं, तो क्या लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे हम लोग we x, है ना, सर्टेन पॉइंट का इक्वल टू क्या होगा, वर्क डन इन्फिनिटी फ्रॉम एक पॉइंट पे ला रहे हैं हम लोग एक्स पॉइंट तक, बाई टोटल चार्ज जितना उतना चार्ज, तो हमको वर्क डन मिल जाएगा। तो कितना वोल्ट है उस पॉइंट का पोटेंशियल, टेन वोल्ट है।
वर्क डन हम लोग क्या ले रहे हैं? इन्फिनिटी से लेके एक्स तक वो वर्क डन निकालना है हम लोग को। चार्ज कितना दिए हैं? माइनस थ्री कूलम चार्ज दिए हैं, ठीक है? तो यहाँ पे वर्क डन क्या हो जाएगा? वर्क डन ऐसे वर्क डन तो पॉजिटिव ही लेंगे work done negative sign negative ले सकते हैं ठीक है, कोई बात नहीं। मैग्नीट्यूड ऑफ़ वर्क हम लोग यहाँ पे निकाल रहे हैं तो कितना हो जाएगा ये? वर्क डन हम लोग का हो जाएगा थर्टी जूल वर्क डन हो जाएगा, ठीक है? तो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा, माइनस थर्टी जूल भी लिख सकते हो, ठीक है? अगर मॉड नहीं लगाएँगे तो। तो work negative work done positive work done होता ही है, ज़ीरो वर्क डन तो नाइन में पढ़े हो तो नेगेटिव वर्क डन भी लिख सकते हैं, ठीक है? मॉड नहीं लगा के। तो minus thirty joule is our work done, ठीक? अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझो, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या है। यहाँ तक देख लो, स्क्रीन एक बार हम ऊपर कर दे रहे हैं, अभी तक जो जो लिखे हैं। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे आगे कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ठीक है, आगे कॉन्सेप्ट को समझते हैं। कंसेप्ट क्या, मान लो कि हमारे पास यहाँ पे एक पॉजिटिव प्लेट है, यहाँ पे हम लोग क्या रख दिए, एक पॉजिटिव प्लेट है। यहाँ पे कंसेप्ट को समझो थोड़ा। मान लो हम लोग के पास यहाँ पे एक पॉजिटिव प्लेट है, ठीक है, और यहाँ पे एक कुछ नेगेटिव प्लेट या नेगेटिव चार्ज है, इस तरह मान लो नेगेटिव चार्ज है ऐसा, ठीक है,
तो वाईफाई से कनेक्ट कर लिया।
हाँ
बड़ा समस्या है।
हो गया ना कनेक्ट, ठीक है। तो <clears throat> साउंड आ रहा है ना, साउंड आ रहा है सभी को?
Yes sir.
Okay okay, ठीक
Yes sir.
ठीक, समझ में आ रहा है ना ये सब? नहीं आ रहा है?
Yes sir.
आ रहा है ना? देखो बताना नहीं आएगा तो बता देना, ठीक है, किसी को भी नहीं आएगा पूछ सकता है। देखो बहुत सिंपल सिंपल बात बता रहे हैं और सीख लो, इससे बहुत बहुत सिंपल है, तुरंत समझ जाओगे, ठीक है। देखो मान लो कि दो प्लेट है, एक पॉजिटिव चार्ज है एक प्लेट पे और एक प्लेट पे नेगेटिव चार्ज है, दो चार्ज है। तो तुम्हें तो पता होगा कि इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो का डायरेक्शन है, मान लो, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ये मान लो कि एक हायर पोटेंशियल पे है, इसको हम लोग मानते हैं प्लस हंड्रेड वोल्ट पे है, ठीक है, इसको मानते हैं प्लस हंड्रेड वोल्ट पे है, और इस प्लेट को मानते हैं माइनस हंड्रेड वोल्ट पे है। तो ये प्लेट हो गया हमारा किस पे, हायर पोटेंशियल पे, ठीक है, ये प्लेट हो गया हम लोग का हायर पोटेंशियल पे, दिख रहा है प्लस हंड्रेड वोल्ट, इसलिए हायर पोटेंशियल पे होगा। और ये जो प्लेट है ये हो जाएगा हम लोग का लोअर पोटेंशियल पे, ठीक, हायर पोटेंशियल पे और लोअर पोटेंशियल पे होगा, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, चूँकि ये नेगेटिव चार्ज ये पॉजिटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो करेगा? इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा कुछ इस तरह फ्लो करेगा, ऐसा फ्लो कर रहा है इलेक्ट्रॉन, है ना। इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन ये है, इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होना चाहेगा ना, ऐसे जाएगा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन तो खुद नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होगा, इस तरह इलेक्ट्रॉन सब होगा डायरेक्शन, है ना। आ, ये हो जाएगा तुम्हारा इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन। और तुमको यदि हम बोले कि करंट का डायरेक्शन बताओ, तुम क्या बताओगे कि ये होगा करंट का डायरेक्शन, ये होगा करंट का डायरेक्शन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन का ठीक ऑपोजिट होता है करंट का डायरेक्शन। तो तुमको दिख रहा होगा कि इलेक्ट्रॉन फ्लो कैसे कर रहा है, इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है कैसे, ये फ्लो कर रहा है लोअर पोटेंशियल से, ठीक है, कैसे कर रहा है, लोअर से लेके लोअर टू हायर फ्लो कर रहा है इलेक्ट्रॉन, करंट नहीं, ठीक भी है, लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल से इलेक्ट्रॉन पे इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा तभी तो करंट जो है वो हायर से लोअर पे करेगा। और करंट कैसे कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है, तो इस, इस डायग्राम से कभी तुमको कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। करंट फ्लो कैसे कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है फ्रॉम हायर पोटेंशियल से लेके लोअर पोटेंशियल पे फ्लो कर रहा है करंट, हायर से लेके लोअर पे फ्लो कर रहा है करंट, ठीक है। तो करंट हमेशा फ्लो करता है, हमेशा से करंट कैसे फ्लो करेगा, हमेशा हायर से लोअर पे ही फ्लो करेगा। अगर पोटेंशियल डिफरेंस नहीं रहेगा तो करंट भी फ्लो नहीं करेगा। तो इतना इंपॉर्टेंट है पोटेंशियल डिफरेंस का यहाँ पे, हमेशा करंट हायर से लोअर पे फ्लो करेगा। सिंपल एग्जांपल के लिए तुम समझो, मान लो एक जनरल लाइफ एग्जांपल ले रहे हैं ऐसे ही, अपार्ट फ्रॉम करंट। मान लो तुम्हारे पास ऐसा दो वाटर का टैंक है, छोटा सा एक वाटर टैंक ये हो गया है ना, यहाँ पे तुमने पूरा पानी भर दिया ऐसे ऐसे, यहाँ पे तुमने पूरा पानी भर दिया इस पे इस तरह, और यहाँ पे तुम एक दूसरा टैंक ले लियो, ठीक है, यहाँ पे लेवल ये है पानी का, ठीक है? तो तुमको मान लो कि इस कंसीडर करो एग्जांपल के लिए, इसको तुम मान लो कि हायर पोटेंशियल पे है, हायर पोटेंशियल पे है, और इसको तुम मान लो कि लोअर पोटेंशियल पे है, तो वाटर ऐसे फ्लो करेगा हमेशा। अगर तुम पाइप लगा दोगे इस, इसमें इस तरह, तो वाटर फ्लो करेगा फ्रॉम हायर टू लोअर, उसी तरह करंट भी फ्लो कर रहा है। जस्ट समझाने के लिए बोले, इसका करंट से कोई लेना देना नहीं है। या फिर हीट जो होता है ना, हीट, हीट, ठीक है, टेम्परेचर, टेम्परेचर जो होता है, टेम्परेचर, ठीक है, ये भी क्या करता है, टेम्परेचर भी कोई बॉडी में हीट भी फ्लो करता है। कैसे? हाई टेम्परेचर से हीट फ्लो करता है, हाई टू लो टेम्परेचर पे हीट फ्लो करेगा। Heat always flows from higher temperature to lower temperature, शायद पढ़े भी हो फिजिक्स में कभी ना कभी किसी क्लास में, ठीक है। तो उसी तरह करंट भी फ्लो करेगा फ्रॉम हायर टू लोअर, ठीक है, उसी तरह करंट भी फ्लो करेगा फ्रॉम हायर टू लोअर। तो इतना सारा बात हम लोग आज किए हैं, ठीक है। थोड़ा सा भी और बात करेंगे, बस दस मिनट, फिर उसके बाद क्लास को हम लोग क्लोज करेंगे। तो एक बार जस्ट फिर बता देते हैं, रिवाइज करा देते हैं एक बार। और स्क्रीन पे तो यहाँ पे पूरा नहीं आ रहा है वो सिस्टम है।
सर एक मिनट सर।
हाँ हाँ बोलो बोलो, हेलो, कोई डाउट है तो बोलो। अच्छा लिखना है, लिखो, ठीक है ना। तो इस स्क्रीन पे जितना हम लोग बात अभी बताएँ, अभी हम लोग क्या क्या बताएँ, पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में बात किए, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में बात किए, बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। फिर से रिपीट कर दे रहे हैं कि वर्क डन कर रहे हैं हम लोग, एक कूलम के चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में मूव कराने में जितना वर्क डन कर रहे हैं वही होगा पोटेंशियल डिफरेंस दो पॉइंट के बीच का, ठीक। फिर हम लोग समझे कि उस पॉइंट पे पोटेंशियल को कैसे डिफाइन करेंगे, कि इनफाइनाइट से अगर कोई, इनफाइनाइट से अगर हम लोग कोई चार्ज को ले आते हैं, एक सेकेंड, इनफाइनाइट से हम लोग किसी चार्ज को अगर ले आते हैं तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे लाने पे जितना वर्क डन करना पड़ रहा है उसको हम लोग यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि पोटेंशियल एट that point, ठीक है। इसका हम लोग कुछ एग्जांपल्स देखें। फिर हम लोग क्या देखें, फिर हम लोग यहाँ पे बात किए, आ, फिर हम लोग यहाँ पे क्या बात किए कि कॉन्सेप्ट क्या देखें यहाँ पे कि करंट जो फ्लो करेगा वो हमेशा हायर पोटेंशियल से लेके लोअर पोटेंशियल में फ्लो करेगा, और इलेक्ट्रॉन जो फ्लो करेगा वो हमेशा लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल पे फ्लो करेगा, यानी कि ठीक करंट के डायरेक्शन के ऑपोजिट इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन होगा, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन का ऑपोजिट करंट का डायरेक्शन होगा। इसके अलावा हम लोग प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज के बारे में बात किए थे कि चार्ज का क्या-क्या प्रॉपर्टी होता है।
ठीक है, ये भी बात किए थे कि चार्ज का क्या क्या प्रॉपर्टी होता है, वो सब बात कर लिए। कंजर्व होता है क्वांटाइज्ड होता है ट्रांसफरेबल होता है इनवेरिएंट होता है। ठीक है चार्ज लाइक चार्ज रिपेल करता है अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट करता है। फिर समझे कि rate of flow of charge जब होगा, वही करंट है, जब चार्ज फ्लो कर रहा है, उसको करंट बोलेंगे rate of flow of charge को। फिर देखिए कि करंट का जो डायरेक्शन होगा, वो हमेशा क्या होगा? कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ़ करंट होगा, यानी कि जिस डायरेक्शन पे इलेक्ट्रॉन फ्लो करेगा, ठीक उसके ऑपोजिट डायरेक्शन को हम लोग करंट का डायरेक्शन मानेंगे कंसीडर करेंगे। ठीक है? कंडक्टर में हम लोग देखते हैं करंट फ्लो करता है। फिर हम लोग बात किए कि तीन तरीके का मटेरियल हम लोग लेंगे कंडक्टर इंसुलेटर सेमीकंडक्टर इस चैप्टर पे हम लोग बेसिकली कंडक्टर के बारे में ही पढ़ेंगे, क्योंकि ये करंट का चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी है तो सारे प्रॉपर्टीज़ हम लोग कंडक्टर का बेसिकली ज़्यादातर देखेंगे। ठीक है, थोड़ा बहुत हम लोग इंसुलेटर के बारे में पढ़ेंगे। तो कंडक्टर इंसुलेटर और सेमी कंडक्टर का हम लोग बात यहाँ पे किए हैं। तो हम लोग ये देखिए कि कंडक्टर में हमेशा से फ्री इलेक्ट्रॉन होता है रूम टेम्परेचर पे। फ्री इलेक्ट्रॉन हमेशा एग्जिट हमेशा एग्जिस्ट करते रहता है even at room temperature but in case of insulator यहाँ पे कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। तो कंडक्टर में ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होता है इसीलिए उसमें हमेशा से लार्ज करंट रहता है और बहुत हाई इसका कंडक्टिविटी होता है मतलब अच्छा कंडक्टर होता है करंट इलेक्ट्रिसिटी के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। जैसे कि सिल्वर गोल्ड कॉपर ये सब हो गया। और सेमी कंडक्टर एक तरह का ऐसा मटेरियल है जो कि पीरियोडिक टेबल में हम लोग को जर्मेनियम सिलिकॉन इस तरह का जो भी एलिमेंट दिखता है, उससे हम लोग को सेमीकंडक्टर डिवाइस बनता है, जैसे कि जंक्शन डायोड ठीक है ट्रांजिस्टर सब शायद नाम सुने हो, लेकिन हायर क्लासेस में इसको पढ़ोगे, तुम लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे। जैसे ट्रांजिस्टर हो गया डायोड हो गया, इन सभी से बनता है सेमीकंडक्टर डिवाइस। जो भी आजकल मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक्स है, कंप्यूटर हो गया, कुछ भी जो बनता है, बेसिकली सेमीकंडक्टर डिवाइस का ही बना होता है, जो भी उसमें इंटीग्रेटेड सर्किट होता है। तो सेमीकंडक्टर का प्रॉपर्टी बहुत खास है। इसका जो प्रॉपर्टी है ये कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में लाई करता है, ठीक है? यानी कि इसके कंडक्टिविटी को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, कंडक्टिविटी कंट्रोल कर सकते हो। कैसे करते हैं? वो एक तरीका है, दो तरीका होता है, एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर। तो उसके बारे में भी हम बात नहीं कर रहे डिटेल्स में, बस इतना जान रहे हैं कि सेमीकंडक्टर ऐसा कोई मटेरियल है इसका प्रॉपर्टी कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में लाई करता है, ठीक है? फिर हम लोग बात किए करंट के टर्म के बाद पोटेंशियल डिफरेंस का टर्म। हम लोग दोनों टर्म को इसलिए बात किए क्योंकि हम लोग इस क्लास में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन बता दे रहे हैं। अगले क्लास में हम लोग ओम्स लॉ के बारे में पढ़ेंगे, जो कि करंट और पोटेंशियल डिफरेंस का रिलेशन बताता है। एक साइंटिस्ट का नाम है ओम्स, उन्होंने एक लॉ दिया था ओम्स लॉ। फिर हम लोग क्या करेंगे, सर्किट एनालाइज करेंगे कि सर्किट क्या होता है, इलेक्ट्रिकल सर्किट किसको कहते हैं, सर्किट को ज्वाइन कैसे करेंगे और ओम्स लॉ में कौन सा सर्किट का यूज होगा। इसके अलावा फिर हम लोग सारे डिवाइस का सिंबल वगैरह पढ़ेंगे, ओम्स लॉ को प्रूफ करेंगे ग्राफिकली, और फिर हम लोग क्या करेंगे, रेजिस्टेंस को डिफाइन करेंगे, रेजिस्टिविटी को डिफाइन करेंगे और बहुत सारा प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं न्यूमेरिकल को, ठीक है। तो आज जितना पढ़े इसमें भी बहुत सारा क्वेश्चन बनेगा, तो जिनके पास जो भी किताब है, कोई अच्छा लेवल का किताब है तो बहुत बढ़िया। नॉर्मल किताब, कोई कुछ भी किताब अगर है करंट का फिजिक्स का तो उसमें करंट इलेक्ट्रिक चैप्टर पे इस तरह का सवाल मिल जाएगा करंट निकालने के लिए। I equal to Q by T या I equal to N E by T कोई भी साइड बुक हो, कुछ हो, मिल जाएगा। तो ज़रूर से घर में 10-15 क्वेश्चन बनाना सॉल्व करना, ठीक है? अगर कोई भी डाउट होगा तो ग्रुप में सेंड कर देना टेलीग्राम ग्रुप जो है, उसमें सेंड कर देना, किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम होगा तो। तो इसका न्यूमेरिकल आराम से सॉल्व कर सकते हो और पोटेंशियल डिफरेंस का भी इतना न्यूमेरिकल है, वो भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है? तो ये दोनों फॉर्मूला का यूज़ करके ऑलमोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, इसलिए ट्राई करना घर में सॉल्व करने के लिए, ठीक है? तो पोटेंशियल डिफरेंस पढ़े हैं, पोटेंशियल डिफरेंस पॉइंट का पढ़े हैं, ठीक है? तो हम थोड़ा सा बस एक मिनट, दो मिनट का इंट्रोडक्शन दे देना, फिर क्लास को यहाँ क्लोज करेंगे कि ओम्स लॉ क्या होता है, क्या बताएगा, ये हम थोड़ा बता दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है? फिर हम क्लास को भी तुरंत बंद करेंगे। देखो, हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस पढ़े और हम लोग यहाँ पे करंट भी पढ़े, बस हम बताए थे ओरली। अगले क्लास में हम लोग शुरू करेंगे ओम्स लॉ। ओम्स लॉ क्या है? एक एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन था, ठीक है? ओम्स लॉ एक एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन था, एक लॉ दिए थे ओम्स नाम के एक साइंटिस्ट ने, ठीक है? एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन था, ठीक है? ये क्या बताता है? ये करंट और जो पोटेंशियल डिफरेंस है, यानी कि वोल्टेज, इसको वोल्टेज भी बोलते हैं, ठीक है? करंट और पोटेंशियल डिफरेंस डेल्टा वी या वी जो भी लिखेंगे, या वोल्टेज भी बोल सकते हैं, और वोल्टेज, इनके बीच में क्या होता है, एक रिलेशन बताता है, ठीक है? इनके बीच में क्या रिलेशन है, जैसे कि क्या होता है relation, V equal to I R, ये रिलेशन होता है। तो इसके बारे में बताया जाता है, इस लॉ को बोलते हैं ओम्स लॉ, ठीक है? तो ओम्स ने क्या बताया, इसको हम लोग पूरा डिटेल्स में अगले क्लास में पढ़ेंगे, पूरे पूरे डिटेल्स में ग्राफिकल मेथड से भी देखेंगे इसको, इसका ग्राफ बनाएँगे, स्लोप निकालेंगे, बहुत सारा काम इसमें लोग करना है। तो उन्होंने क्या देखा कि यदि किसी करंट कैरिंग वायर, मतलब यदि कोई कंडक्टर को हम लोग किसी बैटरी से जोड़ते हैं तो ऑब्वियस सा बात उसमें करंट फ्लो करना शुरू करेगा, ठीक है? तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उस कंडक्टर पे, ठीक है, वो क्या होगा, वो हमेशा उस वायर पे फ्लो करने वाला करंट का प्रोपोर्शनल होगा। एक बार लैंग्वेज सुन लो, लैंग्वेज क्या था? लैंग्वेज ये था कि ना, आ, मतलब Ohm's state that states that in a certain physical condition, मतलब फिजिकल कंडीशन कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है, फिजिकल कंडीशन रिमेन्स कांस्टेंट होना चाहिए। तो Ohm's law state that the potential difference between the end of the conductor, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस अभी जो समझा है वो किसी कंडक्टर पे, ठीक है, potential difference between the end of the conductor is always directly proportional to current flowing through it. यानी कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसको वी लिखते हैं, ठीक है, या डेल्टा वी, वो हमेशा जितना करंट फ्लो कर उस कंडक्टर पे उसके प्रोपोर्शनल होगा। इसी स्टेटमेंट को, इसी रिलेशन को बोलते हैं ओम्स लॉ। और मैथमेटिकली इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, जहाँ पे आर को, आर क्या होता है, आर एक कांस्टेंट होता है, उसको रेजिस्टेंस बोलते हैं। हम लोग देखेंगे आगे, ठीक है, बहुत हड़बड़ा के इसको नहीं बता रहे हैं, आराम से देखेंगे। तो यही बोला गया कि potential difference between the end of the conductor is always directly proportional to current flowing through it. जितना इसमें से करंट फ्लो करेगा उसका हमेशा से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, provided the physical condition remains constant. इसमें कंडीशन ये है कि जो फिजिकल कंडीशन है वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट रहेगा, यानी कि टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, प्रेशर कांस्टेंट रहेगा। तो उस, क्योंकि अगर फिजिकल कंडीशन को कांस्टेंट नहीं रखेंगे तो वो मेटल का रेजिस्टेंस को वेरी करा देगा। तो सब बात हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल्स में, बहुत कॉन्सेप्ट उस पर, ठीक है। तो, तो अभी के लिए क्लास हम लोग यहीं तक लेते हैं, क्लास बंद कर रहे हैं। तो आज का टॉपिक में जो जो पढ़ाए हैं उसको रिवाइज कर लेना, बेसिक सा बात था ये सब, और प्रॉब्लम इससे भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, बहुत सारा प्रॉब्लम बना पाओगे इससे। तो ऐसा पोटेंशियल डिफरेंस का, करंट का ऑलमोस्ट टेन ट्वेंटी प्रॉब्लम जो है किताब में मिल जाएगा, तो वो सबको एक बार सॉल्व कर लेना, ठीक है। ठीक है, ओके
बाय सर।
Okay bye.